नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का sangharsh ias के यूट्यूब चैनल पर। आज हम इस video में बात करेंगे पृथ्वी के अक्षांश के बारे में और देशांतर के बारे में बात करेंगे। इसके बाद फिर हम और विषुवत रेखा, कर्क रेखा, मकर रेखा और इससे जाने वाले कर्क रेखा जिस देशों से गुजरती है उसके बारे में बात करेंगे, मकर रेखा जिस देशों से गुजरती है उसके बारे में, विषुवत रेखा जिस देश से गुजरती है उसके बारे में। यहाँ से किसी न किसी एग्जाम में आपकी UP PCS हो, UPSC हो या BPSC हो, MP PCS हो, किसी एग्जाम में एक, एक या दो क्वेश्चन देखने को मिल जाता है हर साल, क्योंकि ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। जो आप समझ लीजिए कि वर्ल्ड ज्योग्राफी का या ज्योग्राफी का ये एक प्रकार का न्यू है, न्यू मतलब एक फाउंडेशन है, यहीं से आपका एक पिलर टाइप का है। अगर ये आपको समझ नहीं आती है तो समझ लीजिए आपको ज्योग्राफी समझना बहुत मुश्किल होगा, ठीक है। खास करके क्लाइमेट वाले चैप्टर को समझना बहुत मुश्किल होगा। तो ये मान के लिए ये जो नोट्स हम आपको रिवीजन करवा रहे हैं UP PCS के मद्देनज़र देखते हुए, जो प्रीलिम्स का एग्जाम है, रिवीजन सीरीज है, ये ghatna chakra के जो पूर्वावलोकन का नोट्स होता है, पूर्वावलोकन जो उसका ghatna chakra का रिवीजन सीरीज आती है, तो उसी को हम करवा रहे हैं रिवीजन। तो यहाँ पे आज देखेंगे पृथ्वी के अक्षांश के बारे में, ठीक है। देखते हैं अक्षांश और देशांतर क्या होता है। तो इसमें लिखा है कि आपका कि भूपृष्ठ पर विषुवत रेखा और भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिण में एक यामोत्तर, यामोत्तर मेरिडियन पर किसी भी बिंदु को पृथ्वी के केंद्र, पृथ्वी के केंद्र से मापी गई कोणीय दूरी को अक्षांश कहते हैं, ठीक है। अभी देखते हैं अक्षांश क्या है। इसके बाद आप दे, देख रहे हैं कि विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित, विषुवत वृत्त से, विषुवत वृत्त से ध्रुवों तक स्थित सभी समानांतर, समानांतर वृत्तों, पैरेलल जो वृत्त होते हैं, अक्षांश रेखाएं कहा जाता है। शून्य अंश अक्षांश को विषुवत रेखा और भूमध्य रेखा भी कहा जाता है, ठीक है। देखते हैं क्या होता है। यहाँ पे खाली जगह है, थोड़े से हम देख लेते हैं फटाफट क्या है, ठीक। मान लीजिए ये आपका क्या है, पृथ्वी है, ठीक है। ये एक काल्पनिक रेखा है, उस पर सारी काल्पनिक रेखाएं खींची गई है। इस तरह की एक विषुवत रेखा जो मध्य डिवाइड भाग, दो डिवाइड भागों में पृथ्वी को दो भागों में डिवाइड करती है, दो भागों में बांटती है, ठीक है। तो <clears throat> इसका पहला, इसको बोलते हैं जीरो अंश, ठीक है। ये काल्पनिक रेखा है, कोई खींची नहीं गई है। यदि आपको वास्तविक रेखा खींची जाए तो मान लीजिए किसी का आप फावड़े लेकर जाएगा खींचने लगे, किसी की ज़मीन खोदने लगे, नहीं सीधी लाइन खींच रहे हैं, तो आदमी आपको मार के भगा देगा कि यार ये हमारा घर गिरा देगा, या उसकी जो भी प्रॉपर्टी होगी कहीं मैं प्रॉपर्टी भाड़ा पर ले रहा है, ठीक है। तो इस तरह की सारी चीज़ें हैं। तो आप समझिए कि ये जो इक्वेटर रेखा है ये काल्पनिक रेखा है, और इसी के मध्य इधर साइड पूरा इसके यहाँ से एक इस तरह की सीधी रेखा होगी, ठीक है। इसको बोलते हैं जीरो अंश मेरिडियन, टाइम जोन होता है जो ग्रीनविच, ठीक है। ये, ये नॉर्थ पोल कहलाता है, ये साउथ पोल कहलाता है, ठीक। तो यहाँ से इसके केंद्र से मध्य से इसको बोलते हैं ग्रेट सर्कल, ग्रेट सर्कल आपके इक्वेटर को, इक्वेटर को क्या बोलते हैं, इक्वेटर को बोलते हैं कि ग्रेट सर्कल, विषुवत को, ठीक है, विषुवत, ठीक। इसके बाद ये क्योंकि ग्रेट सर्कल इसलिए क्योंकि ये पृथ्वी को दो भागों में डिवाइड करता है, बराबर भागों में, ठीक है। ये उसको ऊपर वाला भाग को उत्तरी गोलार्ध और नीचे वाला भाग को दक्षिणी गोलार्ध, ठीक। कलर चेंज कर ले रहा हूँ। तो ये वाले भाग को क्या कहते हैं, दक्षिणी गोलार्ध, और ये उत्तरी गोलार्ध, ठीक, इस तरह से। इसके बाद इसी के, इसके तल के, भूमध्य रेखा के तल के ग्रेट जो सर्कल है इसके तल से, ठीक है, हम जीरो अंश के कोण बनाते हैं इस तरह से, इधर साइड में एक अंश, दो अंश, तीन अंश, ऐसे इस तरह से करते हुए, ठीक है, पूरे नब्बे अंश तक। इसके भी ये सब रेखाएं जो है इस तरह मिलाने वाली पैरेलल रेखा है, ठीक है, इसके, इसको हम अक्षांश कहते हैं, ठीक। ये अच्छा अक्षांश है। इसको अब पूरे डिटेल हम बताएंगे कि आपको तो बहुत टाइम लगेगा, बस ये जान लीजिए अक्षांश क्या होता है और देशांतर क्या होती है, आपको फटाफट हम समझा दे रहे हैं, ठीक है। इसमें हम्म, हम्म, कलर चेंज, ठीक, ये आपका इक्वेटर हो गया, विषुवत रेखा या भूमध्य रेखा, विषुवत, ये आपका साढ़े तेईस अंश पृथ्वी झुकी हुई है, तो ये आपके कर्क रेखा हो गया, और ये आपका साढ़े छाछठ अंश, अभी बता रहे हैं कैसे होता है साढ़े छाछठ अंश, ये साढ़े छाछठ अंश क्या है आपका सिक्सटी सिक्स ऑफ, ये है आपका उत्तरी आर्कटिक वृत्त, ठीक है। ये यहाँ पे साढ़े तेईस अंश आपका मकर रेखा, ठीक, और ये साढ़े छाछठ अंश आपका अंटार्कटिक वृत्त, ठीक है, कौन सा अंटार्कटिक वृत्त, ये आपका नाइन्टी अंश दक्षिणी गोलार्ध, ये आपका उत्तरी गोलार्ध, ठीक, समझ आ गई। उत्तरी सॉरी दक्षिणी, उत्तरी पोल, उत्तरी ध्रुव, दक्षिणी ध्रुव, नाइन्टी अंश, ठीक। तो अब यहाँ से इसको क्या है कि एक एक भागों में हम डिवाइड कर लिए, ठीक। अब पृथ्वी हमारी झुकी हुई है, कैसे झुकी हुई है, एक लट्टू, जैसे लट्टू नाचता है जब लास्ट टाइम आता है उसकी एनर्जी कम होती है तो ऐसे टेढ़ी टाइप के इस तरह के, ठीक है। तो मान लीजिए ये गोला है, इस तरह से ये इसका केंद्र है, इस तरह से ये झुकी हुई है, ठीक है। तो ये अपने अक्ष से, ये मान लीजिए इसका एक्सिस है, ये पृथ्वी का एक्सिस है, इसके एक्सिस से इधर साइड, इधर साइड एक्सिस से ये जो कोण बनता है साढ़े तेईस अंश का, ये तल से जो कोण बनता है साढ़े छाछठ अंश से, इसलिए पृथ्वी साढ़े छाछठ अंश का जो है ये झुक साढ़े तेईस अंश झुकी है अपने अक्ष से और अपने तल से साढ़े छाछठ अंश झुकी है। तो इसको आपको समझ में आ गया होगा, यही सारी बातें लिखी हुई है, ठीक है।
और इसके ये जो अक्ष है, एक अक्ष के बीच की जो दूरी होती है करीब 111 किलोमीटर। कितनी होती है? 111 किलोमीटर। और इसके एक अक्ष के मतलब एक अक्षांश के बीच, इसको इधर साइड लेटी लेटी तो लेटीट्यूडनल, लैटिट्यूड, ठीक है, लेटी लेटी लेटीट्यूड। और इधर साइड सीधी सीधी रेखा को लॉन्गिट्यूड, लंबी लंबी रेखा है लॉन्गिट्यूड, जो देशांतर है, ठीक है। तो इनके बीच की जो दूरी होती है ना, ये एक अक्षांश के बीच के जो जगह को क्या कहता है, कटिबंध कहा जाता है, कटिबंध या जोन कहा जाता है। जीरो अंश से एक अंश के बीच के जो जगह को कटिबंध कहा जाता है। लेकिन एक मतलब देशांतर के बीच के, दो देशांतरों के बीच के जगह को क्या कहता है, गोरे कहा जाता है। क्या बोलते हैं, गोरे, ठीक है। ये होता है टाइम जोन डिनोट करता है। आगे हम देख लेते हैं फटाफट, ठीक है, आपको समझ आ गई सारी बातें। पृथ्वी के दो गोलार्ध उत्तरी और दक्षिण में विभाजित करती है, बिल्कुल सही है। बृहत बात कर लिया हमने, ये आपका बृहत जो वृत्त है, ग्रेट सर्कल किसको विषुवत रेखा कहते हैं। गोले के पृथ्वी को दो समान परिधियों में गोलार्धों में विभक्त करते हैं। पृथ्वी के सभी देशांतर को मेरिडियन या विषुवत रेखा कहा जाता है। विषुवत रेखा के अतिरिक्त अक्षांश बृहत वृत्त नहीं है, बल्कि विषुवत रेखा है। तो वही है जो ये विषुवत रेखा को क्या कहते हैं, बृहत वृत्त। छोटे होते हैं। नब्बे अंश उत्तरी अक्षांश उत्तरी गोलार्ध में उत्तरी ध्रुव और तो नब्बे अंश दक्षिणी अक्षांश में दक्षिणी ध्रुव कहते हैं। केंद्र बिंदु बता दिया मैंने दक्षिणी ध्रुव क्या है, उत्तरी और ध्रुव दक्षिणी ध्रुव। उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध में अक्षांश जीरो से नब्बे अंश तक डिवाइड किया है। फटाफट इसको देख लेते हैं। तो उत्तरी से अब देखिए यहीं पे देख लेते हैं, ये हो गया पृथ्वी, ठीक है। ये यहाँ से लेकर यहाँ तक पूरा टोटल नाइन्टी अंश, ठीक है, नीचे भी टोटल नाइन्टी अंश, ठीक है। ये दोनों मिला के कितना, वन एक सौ एक सौ अस्सी, ठीक है। ये एक, एक और रेखा मिला के कितना हो गई, एक सौ इक्यासी, वन ट्वेंटी वन। बट ये जीरो अंश, जीरो डिग्री को नाइन्टी डिग्री को कोई जगह नहीं है, स्पेस नहीं, एक बिंदु टाइप बिंदु बिंदु टाइप का, तो दो माइनस कर देते हैं, कितना आ जाता है, वन आपका आ जाएगा वन सेवेंटी नाइन, ठीक है। टोटल अक्षांश अगर पूछे कितना है, वन सेवेंटी नाइन, ये, ठीक है। ये टोटल अक्षांश कितना है, वन सेवेंटी नाइन, ठीक। नब्बे अंश उत्तरी दक्षिणी अक्षांश चूँकि एक बिंदु है तो इसी कारण से उन्हें बता दिए, ठीक है। इसी कारण से अक्षांश रेखाओं कुल संख्या वन सेवेंटी नाइन। सभी अक्षांश विषुवत वृत्त के समांतर होते हैं। दो अक्षांशों के बीच की दूरी लगभग एक सौ ग्यारह किलोमीटर बता दिए। विषुवत वृत्त से ध्रुवों की ओर अक्षांशों का उपयोग तापमंडलों के निर्धारण में होता है। तो जीरो अंश से साढ़े तेईस अंश उत्तरी उत्तरी या दक्षिणी कटिबंध और साढ़े तेईस से साढ़े छियासठ अंश शीतोष्ण कटिबंध और साढ़े छियासठ से साढ़े नब्बे तक कौन सा शीत कटिबंध। फटाफट देख लीजिए क्या क्या है।
ये ये ये, ठीक है, ये ये ये, ठीक है। तो आपका ये इसके बीच के दूरी को क्या बोलते हैं, उष्णकटिबंध। और ये साढ़े तेईस अंश, ये जीरो अंश, ये छाछठ अंश, ये छाछठ अंश, ठीक है। इसके बाद आप <clears throat> देख सकते हैं ये छाछठ अंश हो गया, ये नब्बे अंश हो गया। इसको उष्णकटिबंध जीरो से साढ़े तेईस अंश, और ये शीतोष्ण कटिबंध और ये शीत कटिबंध। फिर ये इसको बोलते हैं आपका ट्रॉपिकल जोन, इसको इंग्लिश इंग्लिश में इसको बोलते हैं टेम्परेट जोन, और इसको बोलते हैं फ्रिगेट जोन, ठीक है। मोस्ट इम्पोर्टेंट यही बात लिख रहे हैं। इसी तरह यहाँ पे भी हो जाएगा आपका tropical zone, temperate zone, frigid zone. Okay good. चलिए अक्षांश रेखा उत्तरी ध्रुव दक्षिणी ध्रुव फटाफट मैंने बता दिया। आर्कटिक वृत्त, मकर रेखा, कर्क रेखा, इसमें देख सकते हैं आप फटाफट क्या है, ठीक है। ये आर्कटिक, मकर, मध्य, दक्षिणी, इधर साइड देख लीजिए आर्कटिक वृत्त, ठीक है, ये नाइन्टी अंश। चलिए उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस अंश उत्तरी अक्षांश रेखा को कर्क रेखा कहते हैं, और तथा साढ़े छियासठ अंश उत्तरी अक्षांश रेखा को उत्तरी ध्रुव, उत्तरी उपध्रुवी वृत्त सब आर्टिकल कहा जाता है, ठीक है। साढ़े छियासठ को सब आर्टिकल आर्कटिक कहते हैं, सब आर्कटिक कहा जाता है। और इसके बाद दक्षिणी गोलार्ध में साढ़े तेईस अंश दक्षिणी अक्षांश को मकर रेखा ट्रॉपिकल ऑफ कैप्रिकॉर्न बोलते हैं। साढ़े छियासठ अंश दक्षिणी अक्षांश के रेखा को दक्षिणी ध्रुव को सब अंटार्कटिक कहा जाता है। शून्य अंश अक्षांश रेखा, शून्य अंश वही देशांतर जो आपका है, कौन सा विषुवत रेखा है। विषुवत रेखा जो शून्य अंश देशांतर और शून्य अंश अक्षांश दोनों एक दूसरे को मिलाती है अफ्रीका के गिनी घाटी में। कहाँ पे? गिनी घाटी में। ये गिनी घाटी कहाँ है? आपका अटलांटिक महासागर में, ठीक है। फटाफट देख लीजिए यार कहाँ पे। ये मान लीजिए अफ्रीका है, अफ्रीका का इस तरह ये है गिनी घाटी है, ठीक है। ये है अटलांटिक, कौन सा? अटलांटिक। इसी को ये जो शून्य को यहाँ पे आप इस तरह से इक्वेटर, इस तरह से आपके जीरो अंश देशांतर और ग्रीनविच लाइन जीरो अंश जो मेन टाइम है, मेरिडियन टाइम है, ये दोनों एक दूसरे के मध्य कहाँ करते हैं? ग्रीन, ये आपके किसके? गिनी की खाड़ी में। तो इसी को बोलता है आपको नल आइलैंड, शून्य द्वीप कहा जाता है। ये ये शून्य द्वीप कोई सागर नहीं है, बस एक जहाँ पे दोनों मिलाई जाती है उसी को बोलते हैं, ठीक है। ये लिखा है शून्य द्वीप एक काल्पनिक क्षेत्र है जो शून्य अंश अक्षांश रेखाओं और शून्य अंश देशांतर रेखाओं के मिलन बिंदु पर दक्षिण अटलांटिक महासागर में ग्लोब मानचित्रों पर किसी स्थान शहरों को उत्तर देशों को उत्तर दक्षिणतम अवस्था का निर्धारण अक्षांशों द्वारा किया जाता है। अगर किसी का डायरेक्शन बताना हो क्या होगा ग्लोब पर, ठीक है, मतलब भारत का डायरेक्शन मान लीजिए, भारत का मन, मैं बना देता हूँ, ठीक है, फटाफट से। मान लीजिए ये, ये इक्वेटर है, ठीक है, जीरो अंश भारत, इस तरह से भारत है, ऐसे करके भारत इस तरह से बन जाता है। चलिए ये तो इक्वेटर थोड़ा नीचे कर लेते हैं। तो भारत की स्थिति कैसे है, ये इधर साइड, इधर साइड देख लेते हैं, इधर साइड देख लेते हैं, ये इसकी स्थिति, ये टाइम जोन दिखाता है, ठीक है। फटाफट अभी हम देख लेते हैं। चलिए, तो जीरो अंश भूमध्य रेखा अक्षांश के उत्तर जिस स्थान का अक्षांश मान जितना अधिक होगा उसकी स्थिति सापेक्ष रूप से कम अक्षांश वाले स्थान से उतनी ही अधिक मानी जाती है। जैसे बीजिंग चीन, चीन में क्या है थर्टी नाइन अंश फिफ्टी मिनट नॉर्थ, नई दिल्ली ट्वेंटी एट अंश thirty nine thirty eight minute north, New York USA चालीस अंश पैंतालीस मिनट नॉर्थ, रोम इकतालीस अंश चौवन मिनट नॉर्थ में सर्वाधिक उत्तर में स्थित नगर रोम होगा। ठीक है, इस तरह के कौन सा सबसे ज़्यादा होगा तो उसकी ज़्यादा अक्षांश देखो जीरो से जीरो का निम्न अक्षांश है और जैसे जैसे ऊपर जाते हैं नाइन्टी अंश वो उच्च अक्षांश से पड़ता जाता है। तो, तो सबसे नॉर्थ कौन, इधर नॉर्थ साइड होता है, इधर साउथ होता है, तो ज़्यादा करके कौन सा है, रोम का क्या है इकतालीस फोर्टी फाइव, ठीक है। चलिए, इसलिए उत्तर में सबसे ज़्यादा ये एक विमान उत्तरी तीस अंश उत्तरी अक्षांश और पचास अंश पूर्वी देशांश से उड़ जाती है। तीस अंश उत्तरी अक्षांश पचास अंश। अब देखिए फटाफट देख लेते हैं। चलिए हम बना दे रहे हैं, ये है आपका पृथ्वी इस तरह से चपटी है, ठीक है, जीरो अंश है। तो उत्तरी अंश अगर हम देखा जाए तो तीस अंश यहाँ एक दो तीन चार यहाँ पड़ेगा तीस अंश, और पचास अंश देशांतर पूर्वी देशांतर, देखिए ये इसको पूर्वी देशांतर कहते हैं और इधर साइड पश्चिमी देशांतर। तो यहाँ से पूर्वी देशांतर पचास अंश यहाँ आसपास आ जाएगा। तो भारत सॉरी भारत के पहले भारत कितने एट्टी टू मध्य पड़ता है ना, ठीक। तो भारत से पहले पाकिस्तान के आसपास यहाँ पे और यहाँ पे आसपास, ठीक। पूर्व उड़ान से पृथ्वी पर विपरीत सिरे पर नीचे उतरता है तो वह तीस अंश दक्षिणी अक्षांश और एक सौ तीस अंश पश्चिमी देशांतर पर होगा। चूँकि पृथ्वी का देशांतर रेखाएं कितनी हैं, तीन सौ साठ घूमती है, तो पचास। तो आप देख लीजिए इसका मतलब कहने का क्या तात्पर्य है, फटाफट देख लीजिए दोस्त, हम बता दे रहे हैं आपको। ये है, ये जीरो है, तो मान लीजिए यहाँ से यहाँ तक पूरा एक लाइन आ जाती है, यहाँ पे एक लाइन आ जाती है, पूरा ये दोनों मिलाकर कितने एक सौ अस्सी, यहाँ से एक दो तीन पचास सौ एक सौ अस्सी यहाँ तक पहुँच जाते हैं। फिर इधर साइड पश्चिम में जाते हैं एक सौ अस्सी जाते हैं। मान लीजिए ये पचास इधर है तो इधर साइड कितने आएंगे, तो अब तीन सौ साठ में पचास माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, दो सौ चालीस आसपास, ठीक है। इस तरह के तो तीन सौ साठ कैसे, एक सौ अस्सी इधर साइड एक सौ अस्सी इधर साइड होता है, तो एक सौ अस्सी में सॉरी एक सौ अस्सी होगा, एक सौ अस्सी में अगर पचास माइनस करेंगे एक सौ तीस आ जाएगा, तो एक सौ तीस इधर साइड आ जाएगा ना। अगर इधर पचास किया है तो इधर एक सौ तीस आ गया, इसके विपरीत होता है, ठीक है, विपरीत होता है, इस तरह होती है, ठीक है। आगे चलते हैं, तीस अंश उत्तरी अक्षांश पचास अंश पूर्वी देशांतर, ठीक है, एक सौ तीस अंश पूर्वी देशांतर पर होगा। चूँकि पृथ्वी पर देशांतर रेखा तीन सौ साठ घूमती है, अतः पचास अंश पूर्वी देशांतर ठीक विपरीत एक सौ तीस अंश पश्चिमी देशांतर होगा, ठीक है। पृथ्वी के लगभग गोलाकार संरचना के कारण तीस अंश उत्तरी अक्षांश और विपरीत तीस अंश दक्षिणी अक्षांश होगा, ठीक है, बिल्कुल सही है। जैसे जितना मान लीजिए इसको हम फटाक से दिखाते बता दे रहे हैं आपको, तीस अंश उत्तरी अक्षांश क्या होता है, ये मान लीजिए ये तीस अंश इधर साइड चला गया, ठीक है, इसके जस्ट अपोजिट कितना होगा, तीस माइनस करेंगे एक सौ पचासी होगा ना, लेकिन अगर इधर साइड से देखेंगे तो कितना आएगा वो, तीस माइनस आएगा, ठीक है, तभी तो एक सौ पचास आएगा, और इधर साइड कितना है, तीस प्लस आ जाएगा, तो इसके विपरीत जो रेखाएं होगी देशांतर पश्चिमी में वो कितना होगा, वन फिफ्टी, तभी एक सौ अस्सी होगा ना। ओके गुड। चलिए देशांतर देख लेते हैं। देशांतर क्या है? देशांतर विषुवत रेखा के साथ बनी एक कोणी दूरी है, हमने बता दिया क्या है, जिसे डिग्री के मापा जाता है। उत्तरी दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाले रेखा को देशांतर कहा जाता है। फटाफट ये है, ये उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा देशांतर कहा जाता है। और एक, एक जो इसके दो देशांतरों के बीच का जो दूरी होती है उसको गोरी कहा जाता है, ठीक है। और इसकी बीच की दूरी को जो कितने किलोमीटर, एक सौ ग्यारह दशमलव थ्री किलोमीटर होती है, कितना, एक सौ ग्यारह दशमलव किलो, लेकिन अन्य स्थानों पे अलग अलग होता है, ठीक है। पैंतालीस अंश पे काफ़ी कम हो जाता है, ठीक है, इस पे अलग अलग स्थानों पे अलग अलग, ठीक है, क्योंकि पृथ्वी क्या है, चपटी हुई तो अलग अलग स्थानों पे अलग अलग है, अलग देशांतर पर। उत्तरी दक्षिणी दोनों को देशांतर कहते हैं। इन्हें मेरिडियन, मेरिडियंस ऑफ लॉन्गिट्यूड कहते हैं। लॉन्ग मतलब लंबी लंबी रेखाएं, ठीक है। लाइन्स ऑफ द लॉन्गिट्यूड भी कहते हैं। ये सभी देशांतर रेखाएं लगभग भूमध्य रेखा जितनी लंबी होती है। बृहत वृत्त, इसमें बहुत सारे बृहत वृत्त है। सर्कल हमने बताया ग्रेट सर्कल क्या होता है। ग्रेट सर्कल ये होता है कि जो दो भागों में डिवाइड करे, बट लेकिन यह है कि आपका ये जो देशांतर रेखा है ये तो बहुत सारी ये ग्रेट सर्कल हो गए हो, हो सकती है, ठीक है। जैसे इधर साइड से काट दिया तो इसके जस्ट विपरीत जो एक दूसरे के विपरीत होते हैं तो लगभग उनको डिवाइड भाग, मैक्सिमम डिवाइड भाग में दो भागों में बराबर भागों में बांट सकते हैं देशांतर रेखा, ठीक है। चलिए <clears throat> देशांतर रेखाएं भूमध्य रेखा को समकोण पर काटती हैं। जैसे आप क्या है कि संतरे हैं, संतरे को अगर देशांतर से काटेंगे तो उसको किसी भी एंगल से काटेंगे तो दो भागों में डिवाइड हो सकता है, ठीक है। बस वो ध्रुव के आसपास से काटा जाएगा, ठीक है। किसी भी एंगल पे काटिए, चाहे तीस अंश काटिए, चाहे पचास अंश काटिए, चाहे साठ अंश काटिए, लेकिन ध्रुव के उसके केंद्र से काटेंगे तो दो भागों में डिवाइड होगा। ओके, आप देख लीजिए, समझ गए होंगे। जैसे अब यहाँ पे हम नहीं बता सकते कि कैसे काटा जाता है क्योंकि ये टू डी है, थ्री डी को आपको समझाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे, देशांतर रेखाएं भूमध्य रेखा को समकोण पे काटती हैं, बिल्कुल सही है। जितनी भी देशांतर हैं तो इस तरह के यार जितने भी जाएंगे तो नाइन्टी अंश ही काटेंगे ना। चलिए देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी विषुवत वृत्त पर अधिकतम और ध्रुवों पर न्यूनतम होती है, बिल्कुल सही है, जीरो किलोमीटर होती है। मध्य अक्षांश पैंतालीस अंश अक्षांश पर सेवेंटी नाइन किलोमीटर रहता है, थोड़ा सा पैंतालीस अंश अक्षांश पर इसके कम हो जाते हैं। जिस देशांतर रेखाओं के संदर्भ में अन्य देशांतर रेखाएं की गणना की जाती है उसे मध्याह्न प्रधान मध्याह्न रेखा कहा जाता है, प्राइम मेरिडियन लाइन कहते हैं, प्रधान मध्याह्न रेखा कहा जाता है। वाशिंगटन डीसी ने बाईस अक्टूबर अठारह सौ चौरासी को अंतर्राष्ट्रीय बैठक में इंग्लैंड और लंदन के पूर्व ग्रीनविच नामक स्थान पर स्थित रॉयल वेधशाला से गुजरने वाले देशांतर रेखा को प्रधान माना कहा जाता है, ठीक है। ग्रीनविच हमने बार बार बात करी है, जीरो अंश जो होता है ग्रीनविच, ठीक है, ये लंदन में पड़ता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। रॉयल वेधशाला से गुजरने वाली देशांतर रेखा है प्रधान माना जाता है, ठीक है, प्रधान मध्याह्न माना जाता है, इसे ग्रीनविच मेरिडियन कहा जाता है, नाम दिया गया। इसे समय ग्रीनविच मध्याह्न को शून्य मानकर बाकी देशांतर की गणना की जाती है। ये जीरो अंश होता है। पूर्व और पश्चिम में एक सौ अस्सी अंश देशांतर रेखाएं होंगी, ऑलरेडी बता चुका हूँ। इस प्रकार पूर्ण पूर्ण गोलाकार पृथ्वी पर कुल तीन सौ साठ देशांतर रेखाएं हैं। कितनी है? तीन सौ साठ देशांतर रेखाएं। जो देशांतर रेखाएं प्रधान मध्याह्न से पूर्व से खींची जाती हैं तो पूर्वी देशांतर, और देशांतर रेखाएं प्रधान मध्याह्न से पश्चिमी में पश्चिमी देशांतर खींची जाती है, पश्चिमी देशांतर कहलाती है। फटाफट देख लीजिए क्या बोल रहा है ये, ठीक है। ये इसके इधर साइड जितनी खींची जाएंगी एक सौ अस्सी तक पश्चिमी देशांतर, इधर साइड जितनी खींची जाएंगी पूर्वी देशांतर एक सौ अस्सी तक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, एक सौ अस्सी पूर्वी पश्चिमी देशांतर की रेखा एक ही है प्रधान, हाँ उसकी जो कॉमन रेखा है एक सौ अस्सी और एक पूर्वी और पश्चिमी देशांतर रेखा है कॉमन रेखा है एक सौ अस्सी अंश है, ठीक है, जैसे जीरो अंश का कॉमन रेखा है। यह प्रधान मध्याह्न के विपरीत दिशा में होती है। प्रधान मध्याह्न जो ग्रीनविच रेखा की स्थिति के स्थान के पूर्वी पश्चिमी की ओर कोणात्मक दूरी को इस स्थान से देशांतर कहते हैं। देशांतर समय का संबंध पृथ्वी से है, ठीक है। चलिए आगे। अक्ष पर उसके घूर्णन के कारण पृथ्वी अपने अक्ष पर चौबीस घंटे में एक चक्कर लगा लेती है। कितनी लगा लेती है? एक सौ चौबीस घंटे। इस प्रकार तीन सौ साठ घूम ले घूम जाती है। इसका अर्थ है कि पृथ्वी एक घंटे में, पृथ्वी एक घंटे में देखिए तीन सौ साठ में चौबीस घंटे पंद्रह अंश हो जाता है, तो पृथ्वी का एक घंटे बराबर कितना है? पंद्रह अंश, एक घंटे बराबर पंद्रह अंश, मोस्ट इंपॉर्टेंट। इस तरह से एक जोन मान लिया जाता है। दो स्थानों के दो स्थान एक दूसरे को पंद्रह अंश पूर्व और पश्चिम में हैं, तो उनके समय में एक घंटे का अंतर है। अगर पंद्रह अंश पश्चिम या पंद्रह अंश पूर्व है तो एक घंटे, लेकिन बट ये कि पंद्रह अंश को हम देखिए, अब देखिए एक अंश के बराबर कितना होगा, साठ, साठ मिनट होता है, साठ मिनट पंद्रह से भाग कर दिया तो कितना आ गया, ये चार मिनट हो गया, एक अंश बराबर जैसे एक, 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 एक घंटे में कितना साठ मिनट, और एक अंश बटे पंद्रह कितना आ जाएगा, चार मिनट। तो चार मिनट एक अंश के एक देशांतर के बीच के एक दो देशांतर के बीच में एक अंश होता है, तो एक अंश के बराबर चार मिनट। ओके, इस हिसाब से बांट दिया। चलिए आगे, एक सौ अस्सी अंश देशांतर को रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा, इंटरनेशनल डेट लाइन भी कहा जाता है, क्योंकि इस रेखा के दोनों ओर तिथियों में एक दिन का अंतर होता है। ठीक है, चलिए फटाफट इसको देख लेते हैं। ये क्या कह रहा है, एक सौ अस्सी अंश पूर्वी देशांतर, एक सौ अस्सी अंश पश्चिमी देशांतर के बीच चौबीस घंटे का अंतर होता है। बिल्कुल सही है, ये दोनों कॉमन रेखाएं होती हैं, इनके बीच से इधर उधर जाएंगे तो हम चौबीस घंटे मतलब एक दिन का अंतर हो जाएगा। ठीक है, एक दिन घट जाएगा, एक दिन बढ़ जाएगा। अभी देखते हैं कैसे बढ़ता है, क्योंकि जब हम ग्रीनविच के पूर्व में समय की गणना करते हैं तो एक सौ अस्सी अंश पूर्व पर समय बारह घंटे आगे होता है। इसी प्रकार ग्रीनविच पश्चिम में जाते हैं, एक सौ अस्सी अंश पश्चिमी में बारह घंटे का पीछे हो जाता है, पश्चिम में पीछे हो जाता है। तो एक सौ अस्सी अंश देशांतर के दोनों ओर दो अलग अलग तिथियां पाई जाती है। जब इस रेखा को पूर्व की ओर जाते हैं तो एक दिन कम किया जाता है और इस रेखा से पश्चिम की ओर जाने पर एक दिन बढ़ा दिया जाता है। फटाफट देख लीजिए क्या है, ये ग्लोब है, ठीक है, ये ये है, इधर साइड हम जाएंगे, मान लीजिए यहाँ पे एक सौ अस्सी अंश पड़ जा रहा है, ठीक है, और यहाँ से इधर साइड जाएंगे आकर ये यहाँ भी, भी ये पश्चिम वाला जाकर ये पूर्व वाला जाकर एक कॉमन रेखा है एक सौ अस्सी अंश। जब इस रेखा का हम पार करेंगे, ठीक है, तो इधर साइड जाएंगे पूर्व से। देखिए अगर पूर्व की ओर जाते हैं तो पूर्व की ओर जाते हैं, इधर साइड जाते हैं, ठीक है, तो आपके इधर साइड जाएंगे तो पश्चिम की ओर पहुँच गए, पश्चिम की ओर पहुँच गए तो इधर साइड पहुँच जाएंगे, ठीक है, इधर साइड पहुँचते हैं एक दिन घटा लेते हैं, पश्चिम की ओर जाने पर एक दिन बढ़ा लेते हैं, ठीक है, पश्चिम की ओर जाने पर एक दिन बढ़ा लेंगे और पूर्व को इधर साइड आएंगे एक दिन घटा लेंगे, ठीक है, बस। तो इस तरह की होती है। जैसे इधर इधर से यहाँ पे अगर मान लीजिए इधर हम आ गए मेरिडियन पूर्व की ओर मंगलवार पड़ गया और इधर क्या है सोमवार है, तो ठीक है, अगर इधर साइड में आएंगे तो सोमवार से इधर क्या आ जाएगा मंगलवार एक दिन घटा लेंगे, पूर्व की ओर आएंगे एक दिन घटा लेंगे, तो इधर अगर इधर मंगलवार है तो इधर किधर साइड है, मान लीजिए इधर मंगलवार हो गया और इधर रविवार है, ठीक है, इधर जब इधर आएंगे तो इधर रविवार हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा, अगर सोमवार मंगलवार है तो अगर आप इधर जा रहे हैं तो रविवार इधर है तो इधर मंगलवार हो जाएगा। तो आप समझ लीजिए जो भी है एक दिन का फेर कर लीजिए, ठीक है, मेरे कहने का मतलब है। देशांतर रेखा है, अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा एक सौ अस्सी अंश, फटाफट ये सारी चीज़ें मैं बता दी हूँ कैसे होता है। विश्व में तीन सौ साठ देशांतर रेखा है, चौबीस टाइम जोन होते हैं, ठीक है, चौबीस टाइम जोन होते हैं, पंद्रह पंद्रह अंश के अंतराल पर विभाजित किया जाता है, अर्थात प्रत्येक टाइम जोन को एक सौ एक घंटे और एक देशांतर में चार मिनट पहले बात कर लिए, ठीक है। तो <clears throat> आगे चलते हैं, इसके बाद देखते हैं कि प्रधान जो मध्याह्न रेखा दिवस जीरो अंश देशांतर है, अंतर्राष्ट्रीय मानक समय इंटरनेशनल स्टैंडर्ड निर्धारित किया जाता है। जो ये इंटरनेशनल लाइन है ना, ये एक बात इंपॉर्टेंट है दोस्त, इंटरनेशनल लाइन जो है वो सीधी नहीं है, वो मुड़ी हुई है कई जगहों पर, ठीक है। अब पहले तो देख लीजिए प्रधान में जो रेखा है जीरो अंश ग्रीनविच टाइम कितने देशों से जाते हैं, यूनाइटेड जाते हैं, फ्रांस जाता है, स्पेन जाता है, अल्जीरिया से, माली से, बुर्किना फासो से, टोंगो से, घाना से, अंटार्कटिका से, इस तरह से होकर गुजरती है। ब्रिटेन के अतिरिक्त कुछ ऐसे देश हैं जीएमटी के अंत इतर होते हुए भी जीएमटी के मानक समय समय का ही उपयोग करते हैं। इस प्रकार आइसलैंड, देखिए कौन कौन से जीएमटी का प्रयोग करता है, आइसलैंड, आयरलैंड, पुर्तगाल, कनारी द्वीप समूह, स्पेन, कनारी ये आपका अटलांटिक महासागर में पड़ता है, मॉरिटानिया, माली, सेनेगल, ये सब आपका अफ्रीका महाद्वीप के से, असेसन द्वीप, Guinea Bissau, Guinea, Sierra Leone, Liberia, Ivory Coast, Burkina Faso, Togo, Gambia, Ghana, इन सबको जीरो अंश के आसपास ही मानते हैं, ठीक है। भारत का मानक समय क्या है? भारत का मानक समय साढ़े बयासी अंश पूर्वी देशांतर, जो आपका कहाँ से ये निकलती है, ये हमारे जो मिर्ज़ापुर है, मिर्ज़ापुर के अमरावती चौराहा से वहाँ पे साढ़े बयासी अंश जाती है, उससे उससे रेखा जाती है, ठीक है। पहले तो इलाहाबाद था बट नैनी था, अब क्या है कि मिर्ज़ापुर माना गया है, ठीक है। बराबर साढ़े बयासी अंश जो दो भागों को डिवाइड करता है भारत को, ठीक है। तो साढ़े पाँच घंटे होते हैं, ठीक है, साढ़े बयासी अंश देखेंगे। जीएमटी के मध्य साढ़े पाँच घंटे का अंतर होता है। इंग्लैंड के ग्रीनविच रॉयल ऑब्जर्वेटरी की घोषणा भारत ने नई सहस्त्राब्दी के सूर्योदय के प्रथम किरण को निकोबार द्वीप कटचल द्वीप में दिखाई देती है। कटचल भारत की मुख्य भूमि से लगभग 1600 किलोमीटर, पोर्ट ब्लेयर से 300 किलोमीटर दक्षिण आठ अंश उत्तरी अक्षांश पे और कहाँ पे ये निकोबार द्वीप में है, ठीक है। कटचल द्वीप बहुत इंपॉर्टेंट है, तीस अंश चौरानवे पूर्वी देशांतर के मध्य स्थित है। तो इसका क्या मतलब है, जो कह रहे हैं देखिए, जब सूर्य की किरणें सबसे पहले, मान लीजिए कि लोग के कुछ मान्यता है वहाँ पे यूरोप में कि सबसे पहले जो किरणें सूर्य की निकलती है और जो नए वर्ष में, नए वर्ष मतलब एक पूरे शताब्दी के बाद, तो उसको देखने के लिए लोग वहाँ पे मान्यता है कि अगर पहली किरणें देखा जाए तो वो हम उनके लिए अच्छा होता है, इस तरह की होती है। तो ऐसी धारणाएं हैं। तो लोग कहाँ ये पहली किरणें जो निकलती है दिखाई देती है भारत के कटचल द्वीप पर। कहाँ पे? कटचल द्वीप पर। तो लोग वहाँ से आते हैं देखने के लिए सूर्य की प्रथम किरणें, ठीक है, ऐसा है, ठीक। अगर भारत को देखना होगा, ये सारी थोड़े से बहुत इस ज़रूरत नहीं है। अगर यदि आपको जानकारी इसमें चाहिए अच्छे से कि भारत का अगर भारत वाले को देखना होगा तो कहाँ जाना पड़ेगा, किस तरह जाना पड़ेगा, वो सब हम बात कर लेंगे, क्योंकि <clears throat> ये सब थोड़ा सा इंपॉर्टेंट होता है UPSC के लिए। हम पीसीएस के लिए बात नहीं कर रहे हैं, नहीं तो आपको हम पूरा डिटेल बता देते कि कौन से देश को कहाँ पे सबसे पहले किरणें दिखती है, कहाँ पे किस तरह से दिखती है। तो अगर भारत को देखना पड़ेगा तो कहाँ पे देखना पड़ेगा, तो ये सारी चीज़ें आपको, चलिए ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पृथ्वी पर ऐसी प्रतिबंध रेखा है जो दो क्रमागत कैलेंडर दिनों को अलग करती है। ये ग्रीनविच एक सौ अस्सी विपरीत दिशा में प्रशांत महासागर से होकर गुजरती है। कहाँ पे? प्रशांत महासागर। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा को आठ स्थानों पर मोड़ दिया गया है। कितने स्थानों पर? आठ स्थानों पर। ये मोड़ क्यों होता है, अभी बात करते हैं। एक ही स्थान पर तिथि लेकर मतभेद की स्थिति न रहे। अलास्का के पास मोड़ दिए जाने पर दो रास्ते पर दो स्थानों के बीच की दूरी घट बढ़ जाती है। ग्लोब पर दो स्थानों के बीच की न्यूनतम दूरी अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा पर अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा भारत के मानक समय के बीच सत्तानवे दशमलव तीस देशांतर का अंतर होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, सत्तानवे दशमलव तीस देशांतर अंतर और बेरिंग जल डमरू मध्य के अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा समांतर होती है, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा क्या है, मान लीजिए ये आपका ग्लोब, ठीक, ये जीरो अंश, ये आपका एक सौ अस्सी अंश। यहाँ के एक सौ अस्सी अंश के जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है वो एक सौ अस्सी अंश के समांतर नहीं है, वो आपका टेढ़ी मेढ़ी है, कई जगहों पर मुड़ी है, ऐसे आकर ऐसे ऐसे इस तरह ऐसे ऐसे ऐसा मुड़ने का सबसे बड़ा रीज़न क्या है कि अगर मान लीजिए यहाँ पे इसके बीच में इसके अगर सीधी होती तो होता, अगर इसके बीच में कोई देश आ जाता है, ठीक है, और मान लीजिए इस देश पे आ जाता है तो इधर साइड क्या होता है, इसका सोमवार होता है, इधर साइड मंगलवार होता है, ठीक है। तो इसी बीच को, इसी चीज़ को सुलझाने के लिए, इसी चीज़ को समस्याओं का हल करने के लिए तो वैज्ञानिकों द्वारा, जो साइंटिस्टों द्वारा, तो ये इसको टेढ़ी कर दिए। जो देश आते थे उसको इस तरह से घुमा दिए, भैया तो पूरे आपके देश में पता चला कि हाफ हाफ में आ गया, तो इधर मंगलवार इधर रविवार है, तो रविवार की छुट्टी मना रहे हैं तो इधर साइड वाले के लोगों को रविवार रहता है, इधर साइड वाले को सोमवार रहता है, तो यहाँ के लोग ऑफिस खुली रहती है, इधर के लोग ऑफिस बंद रहती। तो इसी चीज़ को मद्देनज़र देखते हुए, ठीक है, तो इसको डिवाइड किया है। बाकी और डिटेल चाहिए तो आप बताइएगा, हम अच्छे से बता देंगे पूरा। हाँ, जो मेन बातें थी क्यों इसको मोड़ा गया है, यही सबसे बड़ा रीजन कारण है कि बहुत सारे देश आते थे, उसको बस यही उसके समस्याओं को सुलझाने के लिए किया गया। चलिए विषुवत रेखा भूमध्य रेखा आप देख लेते हैं क्या है विषुवत रेखा और भूमध्य रेखा। अक्षांश समानांतर पूर्वी पश्चिम दिशा में एक दूसरे के समांतर बात कर लिया तो ये विषुवत रेखा क्या होता है, उत्तर दक्षिण ध्रुव के, इसको ग्रेट सर्कल कहा जाता है, सबसे बड़ा रेखा होती है। तो इसमें सारी बातें मतलब पृथ्वी की भूमध्य रेखा की कुल लंबाई चार हज़ार चालीस हज़ार नब्बे किलोमीटर है, ठीक है, कहीं कहीं चालीस हज़ार छिहत्तर किलोमीटर जो भी है, आपको चालीस हज़ार नब्बे किलोमीटर। इसकी लंबाई सत्तासी दशमलव सात प्रतिशत भाग जलीय है, ठीक है, और इक्कीस दशमलव तीन प्रतिशत भाग स्थल है। विषुवत रेखा भूमध्य रेखा को वार्षिक तापांतर सबसे कम पाया जाता है क्योंकि यहाँ पर सत्ताईस डिग्री सेंटीग्रेड लगभग एक औसत टेम्परेचर होता है विषुवत रेखा का, ठीक है। ये यहाँ लगभग वर्ष भर सीधी किरणें चलती रहती हैं, इनकी जो सूर्य की किरणें आती हैं लंबवत रहती हैं, पूरे सीधे रहती हैं आती हैं, तो इसीलिए यहाँ तापांतर बहुत कम देखा, उच्च और निम्न तापमांतर ज़्यादा अंतर नहीं पाया जाता है, ठीक है, बहुत कम अंश का पाया जाता है रात और दिन का पूरे वर्ष भर। भूमध्य रेखा पर स्थित जो देश है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा हुआ है, ये याद कर लीजिए दोस्त, ठीक है। आप देख पा रहे हैं ये कौन सा है देश है, दक्षिण अमेरिका, अफ्रीका, ये एशिया, ठीक है। अब फटाफट देख लें, इक्वाडोर, ये दक्षिण अफ्रीका इसका, हम्म, ठीक है। चलिए इक्वाडोर, ठीक है, इक्वाडोर पर कौन सा है? भूमध्य रेखा, ठीक है, भूमध्य रेखा के आसपास है, उसके भूमध्य रेखा के पास पड़ता है इक्वाडोर, एक नंबर, ठीक है। दो नंबर कोलंबिया, कोलंबिया ये है, ठीक है। ब्राज़ील ये है, ठीक है, ये दक्षिण अफ्रीका के, सॉरी दक्षिण अमेरिका के तीन देश, ठीक है। गैबन, गैबन चार नंबर अफ्रीका महाद्वीप। कांगो गणतंत्र ये आपके पाँच नंबर, ये कांगो, ठीक है। आपका कांगो गणराज्य ये छः नंबर, युगांडा ये सात नंबर, केन्या, केन्या ये आठ नंबर, आपका सोमालिया नौ नंबर, ठीक है। दस नंबर मालदीव, इंडोनेशिया ग्यारह नंबर, किरिबाती बारह नंबर, साओटोम और प्रिंसिप, साओटोम एंड प्रिंसिप ये आपका तेरह नंबर, ठीक। ये इंपॉर्टेंट है। इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील याद कर लीजिएगा, इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील, ई क बा, इकबा, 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 ऐसे ही करके याद कर लीजिएगा। इसके बाद आपको गैबन, कांगो, ये सब, गैबन, कांगो ये सब जो मध्य है ना काफ़ी गरीब है, तो इसको याद कर लीजिए। यहाँ पे बहुत ज़्यादा मात्रा में वनस्पति और ये सब पाई जाती है, उर्वरकता कम होती है, इसलिए यहाँ के लोग खनिज संसाधन की भी कमी रहती है, ठीक है। गैबन, कांगो और लोकतांत्रिक गणराज्य, कांगो गणराज्य, Uganda, Kenya, Somalia, Maldives, Indonesia, Kiribati, Sao Tome और प्रिंसिप। चलिए आगे। स्थल और जल पर विषुवत रेखा कुल तेरह देशों से होकर गुजरती है। ये ब्राजील हमने बात कर ली, कौन कौन से गुजरती है, कहाँ कहाँ से ऑलरेडी बता दिए। भूमध्य रेखा और कर्क रेखा, मकर रेखा तीनों अफ्रीका महाद्वीप से गुजरती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। दक्षिण अमेरिका महाद्वीप से भूमध्य रेखा, मकर रेखा गुजरती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। दो रेखा है कहाँ से? दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप से, ठीक है, यहाँ से। कोलंबो सिक्स अंश इतने उत्तरी अक्षांश और जकार्ता इतने अंश, मनाली उत्तरी अक्षांश पर, और सिंगापुर आपका वन पॉइंट एक अंश और इक्कीस मिनट उत्तरी अक्षांश पर स्थित है। सिंगापुर भूमध्य रेखा से एक सौ सैंतीस किलोमीटर दूर पर स्थित है। कितने? एक सौ सैंतीस किलोमीटर, ठीक है। मनीला जो है चौबीस अंश पैंतीस मिनट ये तीस सेकंड, ठीक है। कोलंबो छः अंश पंद्रह पचपन मिनट तीस, तीस सेकंड, ठीक है। जकार्ता छः अंश बारह मिनट बारह सेकंड, ठीक है। तो इस तरह के हैं, ये याद कर लीजिएगा फटाफट। चलिए कर्क रेखा के बारे में देख लेते हैं। उत्तरी गोलार्ध में साढ़े तेईस अंश उत्तरी गोलार्ध, ये सब कर्क रेखा के बारे में हमने देख लिया। पृथ्वी के अच्छे झुकाव परिक्रमा गति के पृथ्वी की उत्तरी गोलार्ध साढ़े तेईस अंश अंश कर्क रेखा इक्कीस मार्च से सूर्य की ओर उन्मुख होना प्रारंभ करती है। ती, तीन माह तीन माह के बाद कर्क इक्कीस जून कर्क रेखा सूर्य के ठीक सामने होती है और इसी तिथि को इकतीस मार्च से इक्कीस जून इसी तिथि को सूर्य का कर्क रेखा लंबा चमकता है। किस तिथि को ग्रीष्म अयनांत कहते हैं। फटाफट देख लीजिए क्या बोल रहा है, ये देखिए, ठीक है। ये है, यहाँ पे क्या होता है, इक्कीस मार्च के बाद तेईस मार्च समझ लीजिए, इक्कीस मार्च या तेईस मार्च, यहाँ से ये, ये है आपका कर्क रेखा। कौन सा है? कर्क रेखा, साढ़े तेईस, ठीक है। चलिए, यहाँ से सूर्य है, लंबवत है मार्च के महीने में, ठीक है। यहाँ से धीरे धीरे आ जाती है यहाँ पे जून तक, जून में यहाँ पे लंबवत हो जाती है सूर्य की, जो ये सूर्य है इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे लंबवत आ जाती है तो इक्कीस जून को बड़ा दिन, सबसे बड़ा दिन। यहाँ पे उत्तरी गोलार्ध में यहाँ पे यहाँ पे काफ़ी बड़े टाइम तक सूर्य रहता है, तो इसलिए सबसे बड़ा दिन, ठीक। इसके बाद फिर रिटर्न होती है, यहाँ पर आ जाती है जून बाद जून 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 जुलाई अगस्त सितंबर, तेईस सितंबर, ठीक है। फिर इधर आ जाती है दिसंबर, बाईस दिसंबर, ठीक है। बाईस दिसंबर इधर साइड आ जाती है, सूर्य लंबवत हो जाता है, ठीक है, इधर साइड और इधर साइड तिरछे पड़ने लगती है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं बाईस दिसंबर लंबा दिन दक्षिणी गोलार्ध में, ठीक है। इसमें ग्रीष्मकाल यहाँ पर आएगा, फिर यहाँ पे जब यहाँ पे ग्रीष्मकाल रहता है तो इधर साइड क्या रहता है आपके, इधर साइड रहता है, इधर गर्मी इधर ठंडी, इधर गर्मी, बाईस दिसंबर इधर चमक रहा है तो इधर ठंडी, ठीक है। चलिए समझ गए होंगे आप। कर्क रेखा विश्व के जिन देशों से होकर गुजरती है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, कई बार एग्जाम में पूछ लिया है। हवाई द्वीप, Western Sahara, Bahamas, Mauritania, Algeria, Libya, मिस्र, भारत, म्यांमार, ओमान, ठीक है, एंड मेक्सिको, कौन सा Mexico, Mali, Niger, Chad, Saudi Arab, संयुक्त अरब अमीरात, बांग्लादेश, चीन, ताइवान। मकर संक्रांति बाईस दिसंबर को उस समय होती है जब मकर रेखा पर सूर्य की किरणें लंबवत होती है, बता दिए पहले ऑलरेडी। चूँकि पृथ्वी के साढ़े तेईस से झुकी हुई है इसलिए मकर रेखा साढ़े मकर रेखा पर जब नब्बे अंश सूर्य उन्नता उन्नतांश कोण होगा तो ठीक इसी समय कर्क रेखा पर नब्बे अंश माइनस सैंतालीस तिरालीस अंश कोण बनेगा, बिल्कुल सही है, ठीक है। नेक्स्ट मकर रेखा और कर्क रेखा के मध्य साढ़े तेईस से साढ़े तेईस अंश बराबर सैंतालीस अंश होता है, ठीक है, अंतर जो होगा। चलिए आगे जाते हैं, मकर रेखा क्या है। दक्षिणी गोलार्ध में बात कर लिए मकर रेखा का, बार बार वही चीज़ें आ रही है। ये मकर रेखा का दक्षिणी गोलार्ध मकर रेखा कहा जाता है। ये मकर रेखा कीड़े सूर्य के कीड़े आती है, इक्कीस बाईस दिसंबर लंबवत चमकती है, ऑलरेडी लंबवत चमकती है। इन इन इस दिन दक्षिणी गोलार्ध का सबसे बड़ा दिन होता है। इस दौरान दक्षिणी गोलार्ध में निम्न वायुदाब अर्थात ग्रीष्म ऋतु, कैसा ग्रीष्म ऋतु, कैसा ऋतु, ग्रीष्म ऋतु होता है। इस समय उत्तरी गोलार्ध में उच्च वायुदाब अर्थात शीत ऋतु, कैसा ऋतु, शीत ऋतु होती है, क्योंकि कर्क रेखा और सूर्य की किरणें तिरछे पड़ती हैं, तो चूंकि कर्क रेखा साढ़े तेईस अंश बता दिया यार भाई, बार बार वही चीज़ें बोलना पड़ रहा है। भारत के लगभग लगभग मध्य से होकर गुजरती इसी रेखा के दौरान उत्तर पश्चिम भारत में उच्च वायुदाब विकसित होता है। देख लेंगे उच्च वायुदाब कैसे होता है, और ये हमारा इसका इसमें दे दिया, हालांकि हम बात करेंगे उस पर क्लाइमेट वाले में अच्छे से बात कर लेंगे, ठीक है। अभी यहाँ बनाएंगे बताएंगे कि मतलब कोई नहीं है। मकर रेखा जिस देश से जाती है मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा हुआ। Brazil, Paraguay, Argentina, Chile, French Polynesia, कौन सा फ्रेंच पोलिनेशिया फ्रांस में, बोत्सवाना, ऑस्ट्रेलिया, मेडागास्कर, मोजाम्बिक, दक्षिण अफ्रीका, टोंगा, नामीबिया से होकर गुजरती है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लीजिए, रट लीजिएगा, एक नंबर क्वेश्चन यहाँ से बन जाएगा आपका, ठीक है।
मकर रेखा। दिन और रात वाला देख लेते हैं फटाफट क्या होता है दिन रात। अरे दोस्त दिन रात कुछ नहीं, कई बार बताया गया है, बस देख लीजिए। ये है सन, ये है पृथ्वी। पृथ्वी अपने अक्ष पर क्या करती है, घूमती है और सूर्य की परिक्रमा करती है। सूर्य की परिक्रमा करना और पृथ्वी अपने अक्ष पर घूमना, घूर्णन करना, और यह जो पृथ्वी अपने अक्ष पर ये घूर्णन कितने चौबीस घंटे में करती है, वही दिन रात होती है यार। जस्ट अपना घूर्णन एक अक्ष पे घूम लेती है, ऐसे नाच लेती है लट्टू की तरह, लट्टू की तरह नाच लेती है, तो ये उसका क्या होता है, एक दिन हो जाता है, ठीक है। चलिए, घूर्णन गति के दैनिक गति भी कहते हैं, परिक्रमण रिवॉल्यूशन को वार्षिक गति कहते हैं। हाँ, जो इसका एक वर्ष कितने तीन सौ पैंसठ दिन में पृथ्वी के चक्कर लगाती है ना, तो इसको बोलते हैं वर्ष। और जो अपने अक्ष पे घूम लेते हैं उसको दैनिक बोलते हैं कि भाई ये दिन रात हो रही है पृथ्वी। अगर ये क्या साइंटिस्टों का कमाल है भैया, गजब को उन्होंने बताया पृथ्वी दिन रात घूम रही है, चलो रात हो रहा है दिन हो रहा है, तो इस हिसाब से उन्होंने देखा कितने दिन में क्या हो रहा है, तो तीन सौ पैंसठ दिन, पता नहीं कैसे तीन सौ पैंसठ दिन उनके या दिमाग में आया कि पृथ्वी घूम लेती है। चलिए, बहुत सारी चीज़ें हैं। पृथ्वी सदैव अपने अक्ष पर पश्चिम से पूर्व की दिशा घूमती है, हाँ एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। ये सन हो गया, ये इस तरह से घूमती रहती है ना, एंटी क्लॉक, ये क्लॉकवाइज, ये क्लॉकवाइज इधर साइड होता है ना, हाँ ये क्लॉकवाइज होता है, ये एंटी क्लॉक होता है, ठीक है। देख रहे हैं क्लॉक मतलब घड़ी जैसे आ जाए, टिक टिक टिक, बारह एक दो तीन चार पाँच, ये क्लॉकवाइज है, ठीक है। पूर्व से पश्चिम, पश्चिम से पूर्व, उल्टा, ठीक है। दिन रात होता है, इसी कारण से पृथ्वी घूर्णन परिक्रमा के कारण दिन रात होता है। पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस अंश झुकी है, बार बार वही बात है, सदैव दिन रात बराबर होती है, विषुवत रेखा सदैव दिन रात। इकतीस मार्च, ये फटाफट बता दिया हूँ दोस्त, इकतीस मार्च तेईस सितंबर के कहाँ पे होती है ये, इकतीस और तेईस, इकतीस मार्च और तेईस सितंबर के इक्वेटर के आसपास होती है। तो वहाँ पे उस समय क्या होता है, बारह घंटे अधिक समय पर बारह घंटे रात बारह घंटे दिन होती है, ठीक है। यहाँ दिन बड़े और रात छोटे होते हैं, होती जैसे जैसे उत्तरी ध्रुव की ओर बढ़ते जाते हैं दिन की अवधि बढ़ती जाती है। उत्तरी ध्रुव पर दिन की अवधि छः महीने की होती है और तेईस सितंबर इकतीस मार्च तक सूर्य की प्रकाश किरणें दक्षिणी गोलार्ध पर, बता दे रहा हूँ अभी पढ़ पढ़ लेते हैं, बारह घंटे या अधिक समय तक प्राप्त होती है। तो जैसे जैसे दक्षिणी ध्रुव की ओर जाते हैं तो वैसे वैसे दिन की अवधि भी बढ़ती जाती है दक्षिणी ध्रुव पर, इसी कारण छः महीने का दिन होता है। चलिए पहले इसको देख लेते हैं, ये ये बना दे रहा हूँ पृथ्वी, ये इधर सन, सन, ये इक्वेटर, ये आपका कौन सा साढ़े तेईस अंश कैंसर वाली, ये साढ़े तेईस अंश कैप्रिकॉन वाली, ये north pole, sorry south pole, ये आपका नॉर्थ पोल, ठीक है। अब समझिए तो सूर्य की जो ये किरणें हैं यहाँ पे कब आते हैं, मार्च और सितंबर महीने में, तेईस मार्च, इक्कीस मार्च या तेईस मार्च, तेईस सितंबर जो भी है, इक्कीस मार्च तेईस सितंबर जो भी है, यहाँ पे इक्कीस जून बाईस दिसंबर, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है। तो जब इधर साइड ये उत्तरी गोलार्ध में यहाँ से इक्कीस मार्च से जून जुलाई, मार्च बाद मार्च अप्रैल मई जून, जून यहाँ तक आई, तीन महीना आ रही है, यहाँ तक आई, तो यहाँ पे उत्तरी गोलार्ध में पूरा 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 क्या होगा, दिन।
रात होगी नहीं, क्योंकि थोड़े से झुकी हुई है ना, तो यहाँ पे प्रकाश तिरछी पड़ती रहती है छः महीने तक। कितने माह तक? सिक्स माह तक, साढ़े तेईस अंश झुकी हुई है, तो सिक्स माह तक यहाँ पे इधर साइड उत्तरी पर क्या होता है, दिन होती है। फिर इसके बाद तीन महीने इधर इधर आ गए, तीन इधर हो गई, तीन महीने आई, ठीक है, यहाँ तक। फिर यहाँ पे भी छः महीने तक, जब इधर से इधर साइड नॉर्थ को ओर साउथ की ओर चलती है तो इधर, तब इधर अंधेरा होने लगा, तो फिर छः महीना तीन महीने इधर साइड आई, तीन महीने अंधेरा, फिर इधर से तीन महीने इधर जाएगी, छः महीने हो गए, छः महीने इधर, तो फिर छः महीने इधर साइड दिन रहता है, ठीक, साउथ पोल पे आसपास, कि वो झुकी हुई है ना, तो प्रकाश के किरणें हर समय, सूर्य की किरणें तिरछी हर समय इधर साइड पड़ती रहती है छः महीने तक, और छः महीने तक इधर साइड हरदम पड़ती रहती है। और यहाँ पे यही के बीच में जो ना ये दोनों को पोल के बीच में ये लगभग साठ अंश और साठ अंश, इसी के बीच में दिन रात की अवधि को आपको पता चलता रहता है। चलिए आगे, पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन के साथ सूर्य के चारों ओर दीर्घवृत्ताकार मार्ग में जियोइड पर लगभग तीन सौ पैंसठ दिन छः छः घंटे में चक्कर लगाते हुए बार बार वही बातें आ रही। अतः पृथ्वी के सूर्य के सापेक्ष स्थितियाँ बदलती रहती है। पृथ्वी के परिक्रमण चार मुख्य अवस्थाएं होती हैं, फटाफट बता दिए, ऑलरेडी बता चुका हूँ दोस्त, ये फालतू चीज़ें बार बार दे रहा है, जो चीज़ें एक बार लिख देना चाहिए वही अब कुछ और अच्छा से लिख दिया होता, क्या ज़रूरत थी इतनी बातें। ये है ghatna chakra वाले, कुछ अच्छे लोग नहीं हैं, बट ये है कि बड़ा डिमांड है लोगों के बच्चों के बीच में, तो हमने कहा कि सीरीज चला ही देता हूँ समझाते हुए लोगों को जल्दी रिवीजन हो जाएगा। ये तो परिवर्तन होता है, ठीक है। संक्रांतियाँ कहा जाती है, वर्ष में दो बार होती है। ग्रीष्म संक्रांति समर बीस इक्कीस जून से सूर्य कर्क रेखा पे होती है, लंबवत चमकती है, ये नॉर्थ वाले, नॉर्थ हेमिस्फीयर की बात करो, उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म संक्रांति होती है। तो हमारे क्या भारत में कब होती है? जून के महीने में खूब गर्मी होती है ना, तो वही चीज़ें है यार, याद कर लीजिए। जून महीने में बीस इक्कीस उत्तरी गोलार्ध में दिन की लंबाई सबसे अधिक होती है, ठीक है, कर्क रेखा पर, ठीक है, वही बात है। इस दिन दक्षिणी गोलार्ध में क्या होता है, सबसे कम मतलब दिन, तो वहाँ पे दिन छोटा होगा और रातें बड़ी होती है, क्योंकि तिरछी किरणें पड़ती है ना। और आपका दक्षिण गोला दक्षिणी ध्रुव पर तो छः महीने तक क्या होगा, रात ही होगी, ठीक है। चलिए, शीत ऋतु का वही इक्कीस दिसंबर वाला मामला बातें कर लिए, ठीक है, शीत ऋतु कहा जाता है, ठीक है। उत्तरी गोलार्ध में दिन की लंबाई सबसे कम होती है, ठीक है। उत्तरी गोलार्ध में अब कम दिसंबर के समय उधर मकर रेखा पर क्या होगा, ज़्यादा रहेगी, और हमारे यहाँ भारत में क्या होता है, दिसंबर के समय ठंडी रहती है। बस समझ लीजिए यार दोस्त, फटाफट ये सारी चीज़ें ज़्यादा दिमाग लगाने वाली चीज़ें नहीं, ये सब सब आप जानते हैं। लंबाई सबसे कम रहती है इस मकर रेखा संक्रांति कहते हैं। इस समय दक्षिण गोलार्ध में दिन की लंबाई सबसे अधिक होती है। और इकतीस मार्च और बीस मार्च, इकतीस मार्च विषुवत रेखा, ये वर वर्नल इक्विनॉक्स। अरे यार दोस्त ये फटाफट देख लीजिए यार, ये है इस पे कब मार्च और सितंबर के महीने रहता है, तो इसलिए इक्विनॉक्स कहा जाता है, ठीक।
विषु कहा जाता है, बसंत विषु, ठीक है। समय तेईस सितंबर को शरद विषु, ठीक है। चलिए आगे। समय समय दिन रात बराबर होते हैं। स्थिति में सूर्य विषुवत रेखा पर लंबवत चमकती है। पृथ्वी के अच्छे झुकाव परिक्रमण गति के कारण पृथ्वी उत्तरी गोलार्ध साढ़े तेईस अक्षांश पर स्थित कर्क रेखा को इकतीस मार्च से सूर्य की उन्मुख। बार बार वही चीज़ें हैं, तीन माह एक बार नहीं हज़ार बार बार में बात कर दी है। तीन माह में इकतीस जून से कर्क रेखा सूर्य ठीक होती है। इस तरह सूर्य की कर्क रेखा लंबवत होती है। आप समझ गए हैं पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी कैसे प्रकाश कोण पर निर्भर करती है। सबसे छोटा छाया तब बनेगी जब कोण सबसे कम बनेगा। ग्रीष्म अयनांत की इक्कीस जून की तिथि को ठीक बारह बजे से कर्क रेखा पर सूर्य सबसे दूरी से लंबवत चमकेगा। उन स्थानों पर वस्तु से शून्य और शून्य से कुछ अधिक अंश पर का कोण बनाएगा। पृथ्वी की यदि सभी स्थानों पर समतल होती तो इसकी आकृति चपटी होती, तो कर्क रेखा पर इसके स्थानों पर बारह बजे शून्य अंश का कोण बनता, लेकिन वक्राकार होने के कारण से मूल स्थान पर हटकर अन्य स्थानों पर जीरो अंश से अधिक अंश का कोण बनता है। जीरो अंश का कोण बनने में छाया एकदम नहीं बनेगी। कर्क रेखा से विचलन के अनुरूप छाया का आकार भी बढ़ेगा घटेगा। यह उत्तरी गोलार्ध में इक्कीस जून से अन्य दिनों की तुलना में न्यूनतम होगा, ठीक है। ये सारे हम इस पर बात कर लिए। कितने मिनट हो गए, चौवालीस मिनट हो गया video, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करें कर्क मकर रेखा विषुवत रेखा, इस सब के बारे में बात कर लिए। और नेक्स्ट video में हम बात करेंगे अब पृथ्वी के थोड़ी सी जो नेक्स्ट वाला होगा, इसके बाद फिर हम पहाड़ पर्वत झील झरना इन सब के बारे में, ज्वालामुखी भूकंप ये क्या है इस तरह के। और हो सकता है कि जो पृथ्वी की एक क्रोनोलॉजी है, पृथ्वी के जो उत्पत्ति से रिलेटेड है, पृथ्वी का जो हिस्ट्री है क्रोनोलॉजी की, तो उसके उसके बारे में हम देख लेंगे कौन सा है। चाहे आपका कैम्ब्रियन युग, आर्कियन युग की बात करूँ, जितने भी हैं, चाहे उसके जो अपोच इपोच की बात करूँ, चाहे पीरियड्स की बात करूँ, उसकी क्या है, किस तरह की, किस तरह के उनके कोई भी युग हो, ठीक है, उन सब के बारे में हम बात करेंगे। चाहे पैलियोजोइक हो, मेसोजोइक, सिनोजोइक हो, इन तरह के टर्शियरी युग, क्वाटरनरी युग, इनके सारे बारे में, इन सब के बारे में डिटेल में बात करेंगे, ठीक है। चलिए आगे, या अब चलिए आगे क्या, अब हम चाहते हैं कि यहाँ पे ख़त्म किया जाए। और यदि video अच्छा लगता है यार तो कमेंट किया करिए, सीरीज सीरीज अच्छी हो तो ठीक है। और यहाँ से आपको रिवीजन हो रही है फटाफट और जल्दी आपको इस सारी चीज़ें हो जाएगी, ठीक है। बाकी आपको टाइम लगेगा बहुत सारे पढ़ने में, यही सारे पढ़ने में आपको बुक में कम से कम चार से पाँच घंटे, आप तीस चालीस मिनट में अगर कवर करवा देना है सारी चीज़ें समझा कर, यही सारे आप बुक में जाएंगे, पढ़ेंगे, समझेंगे, कितना टाइम लगेगा, ठीक है। लाइक कर दिया करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब नहीं किए हो तो कर लीजिएगा। Thank you so much.